कि नमास्ट का ट्रेंड कैसे हैं आप सब उन्मीद करता हूं आप लोग चीकी होंगे तो वापन से पिले नए वीडियो में आप सभी का त्वागत है और मैं चल दा हूं अभी साइकिल से दिटी की तरफ रंता उसको गाउं भी बूला जाता है तो चलिए देखते हैं कैसा है सहर साइकिल से वीडियो में बने रही है अगर आप दुछने अबी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को सब्सक्राइब कर लें अगर आपको नई नई वीडियो देखने को मिलती रहें देख रहा है कि इतना देज गाली चल रही है तो आप कभी भी गल्फ कंट्री में जाएं तो ध्यान रखें तो लार रोट के किनारे से ही जाएं क्योंकि थोड़ा से मिश्टेक करेंगे तो दूर गटता हो सकती है इसलिए मैं किनारे किनारे ही जा रहा हूं रही कुछ न जा रहा है पीछे के कामरे तो देखेंगे इतर ज्यादा तर यही गाणियां चलती है फीछे लगेज वगेर ले जाने के लिए तो आ गए हम फाइनली रमता में और देखेंगे इधर का नजारा एमेलेटरी कैम्प है यह वाला जो अभी बंद पड़ा हुआ है फ्राइडे को खुलता है थाड़े छे बजे सामको तो टाइम नहीं मिल पाता है मुझे इसलिए नहीं बना पाता हूं तो वीडियो में बने रही है और देखिए मेरे साथ जार्डन का खुलत लोकेशन के लोकल लोगों का घर देखिए कैसा रहता है देखिए अल रमता सीरिया सीरिया के किनारे ही अमबग रहते हैं देखिए घर इनलों का अब मेलेट्री कैम का तोप अगरे देखिए उधर लगा हुआ है तो ही सारी चिजें है यह मेलेट्री कैम भाएं जार्डन के लोकल लोगों का घर जो सहर में बसा हुआ है देखिए कितना अच्छा खुबसूरत घर है इधर का जो ही सारा है लोकेशन कल्चर यहां इधर भी खेती हो रही है थोड़ी थोड़ी अभी कोई नहीं दिख रहा है धूप है इसलिए कोई दिखता नहीं है इधर तिन में देखिए कितना अच्छा अच्छा घर बनाया गया है जार्डन के जो लोकल लोग हैं गाउं में रहते हैं इधर का गाउं ऐसा ही रहता है इस तरब का में पूड़ा है इस तरब का में पूरा और इधर पूरा सहर बसा हुआ है और साइड में इस तरब इस में थे पूरा इस पूरा इस पूरा इस रहते हैं यही है रम्ता रम्ता का गाउं जो इधर के किंग है उनका फोटो था यह बहे की यही सारा गाउं है दून में तो कुछ चेखने को नहीं मिलना है कि आप सारा एक ही जैसा घर देखने को मिलेगा कुछ भी अंतर नहीं है क्योंकि गल्फ कंट्री में है जैदा तर ऐसा ही घर वगेरा रहता है यह सहर है रम्ता गाउं भी बोला जाता है इसको पहाड़ों के किनारे अम्मान से 100 किलो मिटर पीछे पहाड़ों पे बसा एक सुंदर सा सहर रम्ता तो चलते हैं अंदर देखते हैं नजारा गाउं के अंदर का ऐसा ही कुछ दिखता है जार्डन के गाउं का अंदर देखे कितना अच्छा सजाए हुए हैं लोग घर को अब कोई नहीं दिख रहा है इधर फिलाल को हुआ है इसा ही लोकेशन रहता है कुछ बहुत दूर आया हूं में 10 किलो मेटर दूर साइपिल के लाखे तो आप लोग समझी सकते हैं कितना मेनत लगता है वीडियो बनाने में आज के लिए इतना ही तब तक के लिए वीडियो को बाच करिए सेयर करिए बहुत रिस्क लेकर कि मैं वीडियो बनाया हूं क्योंकि मेरे पास सिविल आईडी नहीं है फिर भी मैं बना रहा हूं तो नहीं आएगा चैनल पर तो चैनल का ग्रोथ रूप जाएगा और बहुतारी दिकत हैं भी इस सब घर वगर है इधर का तो फिर मिलते हैं रेक्ष्ट वीडियो में वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो आगे शेयर कर दीजिएगा लाइक कर दीजिएगा अगर दीजिएगा